नमस्कार भाइयों और बहनों, कैसे हैं आप? भाइयों, आप मेरे नुस्खे आजमाया करो। कई लोगों के कमेंट में पढ़ता हूँ, वो कमेंट में लिखता है कि किसी को फ़ायदा हुआ है तो मुझे बताएं। अरे भाई, इतने कहाँ बैठे हैं कोई के फ़ायदा होते हुए आपको बताने के लिए वो टाइम निकालेंगे। आप खुद करके देखोगे तो आपको खुद को एक्सपीरियंस हो जाएगा कि मेरे नुस्खे आप पर काम कर रहे हैं या नहीं। सौ परसेंट काम करते हैं। मैं किसी दूसरे की तरह बकवास नहीं मारा करता, मैं वही बताया करता हूँ जो एकदम से सही होता है। जैसे मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि अश्वगंधा के आपको पाँच छः फायदे बता रहा हूँ और उनमें सब साथ में ये भी बताऊंगा कि कितना खाना है, कब खाना है और कैसे खाना है, ये सब आपको मैं बताऊंगा। बहुत से लोग अश्वगंधा यूज़ करते हैं, लेकिन वो यूज़ इतना ज़्यादा कर लेते हैं कि फिर बाद में उनको पछताना पड़ता है। आपको बता दूं कि अश्वगंधा आयुर्वेद में एक ऐसी चीज़ है जो आपकी 80 परसेंट बीमारियां ख़त्म करता है अश्वगंधा। तो अश्वगंधा को खाने का तरीका क्या है, किस किस में कैसे खाएं, क्या काम करेगा, ये सब मैं बताने जा रहा हूं। सबसे पहली बात तो ये आपके स्ट्रेस और एंजाइटी को कम करता है। आपको इसको लेने के तरीके भी बताऊंगा। तो ये जो हमारे शरीर के, हमारे दिमाग के जो स्ट्रेस आती है और जो एंजाइटी हमें होती है तो उसको बहुत जल्दी ये ख़त्म करेगा। लेकिन मेरे बताए अनुसार खाओगे तब, अगर इसको ज़्यादा खा लिया तो आपको पछताना पड़ सकता है। और बहुत से लोग पछताते हैं और फिर कहते हैं कि अश्वगंधा काम की चीज़ नहीं है, लेकिन मैं कहता हूं कि 80 परसेंट बीमारियों में अश्वगंधा खाई जाती है। इसको अगर मेरे बताए अनुसार खाओगे तो ये फेफड़ों की ताकत बहुत बढ़ा देगा, अस्थमा रोग है उसको भी ठीक कर देगा, टीबी में भी ये काम करता है। और अगर हमारे शरीर के फेफड़ों में अगर फुफ्फुस काम नहीं कर रहे हैं, उनके अंदर इतनी ताकत भर देगा कि वो फटाफट ऑक्सीजन को ग्रहण करने लग जाएंगे, तो फेफड़ों को ये मजबूत करता है। बढ़िया बात ये है कि ये टेस्टोस्टेरोन की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ाता है। टेस्टोस्टेरोन की मात्रा इतनी अच्छी बढ़ाएगा कि आपके अंदर किसी प्रकार से नपुंसकता आ गई है तो उसको ये ठीक करेगा, शीघ्रपतन को ठीक करेगा, सब चीज़ों को ये ठीक कर देगा। और आपके अंदर धातु इतना भर देगा कि आप बुढ़ापे तक कभी भी नहीं थकोगे, इतना आपके अंदर धातु भर देगा। तो इसको कैसे खाना है वो आपको मैं आगे बताने जा रहा हूँ, वीडियो को स्किप ना करें। आपके ये ब्लड प्रेशर को बहुत कम करता है अश्वगंधा। आप अगर सही तरीके से लेंगे तो ये आपके ब्लड प्रेशर को कम कर देगा। ब्लड प्रेशर संबंधी जो भी बीमारी है, कम रहना ज़्यादा रहना, इन सब चीज़ों को ये कंट्रोल में कर देगा। और बढ़िया बात यह है कि नींद लाने के अंदर अश्वगंधा बहुत ही सहायक है। आप किसी को नींद नहीं आ रही आया तो आप अश्वगंधा लेना चालू कर दो और फिर देखो कि आपको कैसी नींद आती है। मैं मैं बताऊंगा किस प्रकार आपको लेना है। अगर आपका ध्यान एक जगह केंद्रित नहीं होता, आप मेडिटेशन में बैठना चाहते हैं लेकिन आपका ध्यान भटक जाता है, तो आप कुछ दिन अश्वगंधा लेके देखिए, तीन से छः महीने तक आपको इतना ध्यान लगेगा कि आपका ध्यान कहीं नहीं भटकेगा। तो सबसे पहली बात तो ये है कि इसकी मात्रा क्या होनी चाहिए। हमारे शरीर के वजन के अनुसार इसकी मात्रा कम ज़्यादा की जा सकती है और इसको ज़्यादा नहीं लेना, आधा ग्राम से लेकर दो ग्राम की मात्रा तक इसमें आप ले सकते हैं। अगर आप दो ग्राम से ज़्यादा खाएंगे तो आप भैया अगर रोटी भी ज़्यादा खा रहे हैं, दो की बजाय चार रोटी खा रहे हैं, भूख से ज़्यादा रोटी खा रहे हैं, तो वो भी आपको नुकसान करेगी। ये तो दवाइयाँ हैं, इसलिए संभल के खाना है इसको। आपको आधा ग्राम से लेकर दो ग्राम हद है, दो ग्राम से ऊपर इसको एक टाइम में नहीं लेना है। दिन में आप कितनी बार लेंगे? दो बार ले सकते हैं। और कैसे लेना है ये भी बता दूं आपको कि इसको कभी भी पानी के साथ में नहीं लें, वरना ये आपको गर्म करेगा। आप इसको दूध के साथ में लेंगे तो इसकी ताकत सौ गुना बढ़ जाती है। तो आपको इसको दूध के साथ में लेना है अश्वगंधा को। अश्वगंधा दूध के साथ में आप लेके देखिए और फिर मैंने जितने भी फायदे बताए हैं उन सब में मेरी बताई हुई मात्रा के अनुसार लेके देखिए। अगर आपको ऐसा नहीं लगता कि हम डेढ़ ग्राम या दो ग्राम कैसे लेंगे, तो चम्मच का चौथाई हिस्सा जो है वो डेढ़ ग्राम होता है। एक चम्मच में छः ग्राम जड़ी बूटी आती है, तो आप चम्मच का चौथाई हिस्सा आप ले सकते हैं, इससे ज़्यादा इसको नहीं लेना है। और सुबह शाम ही लेना है, दिन में तीन चार बार नहीं लेना है। और सबसे बढ़िया बात कि दूध के साथ में लेना है। तो ये मैंने बताया है, इसी प्रकार आप लेंगे तो आपकी बीमारियां जड़ से ख़त्म हो जाएगी, आप एकदम स्वस्थ हो जाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ। तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।